दोस्तों, गाय भैंस का दूध बढ़ाने का देसी फार्मूला, इस फार्मूले से आप अपनी गाय भैंस का दूध बढ़ा सकते हैं, लेकिन इसमें क्या क्या चीज़ें चाहिए पहले वो सुन लें, उसके बाद पूरी डिटेल से इस video को आपको बताऊंगा ताकि समझने में बड़ी आसानी रहे। इसमें हमें चाहिए चना, देसी चना जिसको हम बोलते हैं, काबुली चना नहीं, चावल और गुड़। अब उसके बाद इनका करना हमें क्या है, किस प्रकार खिलाना है, कौन से पशु को खिलाना है। दोस्तों, गाय भैंस का दूध बढ़ाने के लिए ये देसी फार्मूला मैं यूट्यूब पर बता रहा हूँ और मैंने बहुत सारे फार्मूले मैंने भी बताए हैं और मेरे जैसे बहुत से भाई हर रोज़ फार्मूले बताते रहते हैं। लेकिन दूध कौन से पशु का बढ़ेगा वो आप सुन लें। जिस पशु में हार्मोन की कमी है या उसको संतुलित पशु आहार नहीं मिल रहा है और उसकी हिस्ट्री आपके पास है कि पिछले ब्यात में इसने इतना दूध दिया था, अब दूध कम दे रहा है, तो दूध बढ़ पाएगा, अन्यथा दूध जो पशु का बढ़ता है वह पशु की नस्ल के ऊपर होता है, उसके बॉडी स्ट्रक्चर के ऊपर होता है, पशु के जीन के ऊपर होता है कि उसके माँ बाप का क्या रिकॉर्ड था। इस फार्मूले से कोई भाई ये समझे कि मेरे पशु की क्षमता तो छः लीटर की है और ये फार्मूले यदि मैं खिला देता हूँ तो वह दूध की नदियाँ बहा देगी। किसी भी गलतफहमी में मत पड़ना। आपके पशु का पिछले ब्यात से इस ब्यात में दूध कम है तो आप इस फार्मूले को दे सकते हैं। इसको देना कैसे पहले वो सुन लें। इसके लिए हमें चाहिए ढाई सौ ग्राम देसी चना, उसके बाद चाहिए हमें डेढ़ सौ ग्राम चावल और उसके बाद चाहिए हमें पचास ग्राम गुड़। अब पानी हम इसमें कितना लेंगे, इसको हमें गर्म करना है, इसको हमें पकाना है। तो पानी हमें एक से डेढ़ किलो ले सकते हैं। एक से डेढ़ किलो पानी में सबसे पहले हम डालेंगे चने और चावल, इन दोनों को हम डालेंगे। जब ये दोनों पक जाएंगे, लगभग बराबर समय में ये पक जाएंगे, उसको पकने के बाद हम इसमें डालेंगे गुड़। अब इनको उतार कर ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इसमें हम डालेंगे दस ग्राम पीपली का चूर्ण, जिसको पीपल चूर्ण भी बोलते हैं। ये आपको किसी भी पंसारी की दुकान पर मिल जाएगा, किसी भी पंसारी की दुकान पर मिल जाएगा, किसी एक पंसारी के साथ जुड़ने की ज़रूरत नहीं है। और किराना स्टोर पर भी मिल जाएगा यह पीपल का चूर्ण। तो जब यह उतार कर हमने ठंडा कर लिया, क्या क्या चना, चावल और गुड़ जो हमने पकाया था उसमें दस ग्राम पीपल का चूर्ण डालेंगे। यह हमारी एक दिन की खुराक है। इस खुराक को खिलाना कब है? जब पशु शाम को खा पी कर बैठ जाए, इसके बाद हमें पानी नहीं पिलाना है। जब पशु का हमने दूध निकाल लिया, उसको चाट बाट बंटा खिला दिया, या जो लोग दूध निकालने के बाद अपना बाट बाखर डालते हैं उसमें डालकर भी इसको खिला सकते हैं। और यदि आप अपने पशु को दूसरी तरह से फीडिंग कराते हैं तो इसको आप किसी भी तसले वगैरह में या किसी भी चीज़ में डाल देंगे तो पशु आसानी से खा लेगा। कौन से पशु को खिलाना है? पशु के बच्चा देने के जब इक्कीस दिन उसको हो जाए उसके बाद अपने पशु को खिलाना है।
कितने दिन खिलाना है दोस्तों, लगातार हम इसको पूरा एक महीना भर खिला सकते हैं। चने में इतनी ज़्यादा ताकत है कि उस पशु को यदि आपने एक महीना इस फार्मूले को खिला दिया तो गारंटी किसी बात की होती नहीं, लेकिन एक संभावना 99% बनती है। ये थन के रोग ना के बराबर होते हैं और बहुत सी चीज़ें होती हैं उसमें। थन के रोगों से बचाव के लिए बहुत सी चीज़ें काम करती हैं, लेकिन इस फार्मूले से उसकी आंतरिक जो रोगों से लड़ने की क्षमता है वह बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इस प, अपने पशु का बच्चा देने के 21 दिन बाद इसको शुरू करना है और जब तक वह गाभिन ना हो जाए तब तक हम इसको खिलाते रह सकते हैं। गाभिन पशु जब हो जाए तो इसको खिलाना हमें बंद कर देना, इस फार्मूले को भी बंद कर देना और कोई भी फार्मूला जो दूध बढ़ाने का होता है वह अपने गाभिन पशु को नहीं देना चाहिए। तो दोस्तों ज़्यादा प्रैक्टिकल video मैंने बताई नहीं है कि वो सब कुछ चला के दिखाया हो, चीज़ें आपके समझ में आ गई होंगी। यह video आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही देसी फार्मूले का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। चार से पांच फार्मूले और हैं जो हम आगे कभी शेयर करते रहेंगे। तो इस चैनल की video आपको अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक video को शेयर करें। video पसंद आई तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें। अपनी वाणी को विराम देता हूँ, धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।